नमस्कार आप देख रहे हैं अख़बार जगत इन दिरों सोशल मीडिया पर एक मैसेज बहुत जादा वाइरल हो रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि जल्द ही 2000 रुपए के नोट बंद हो जाएंगे वित्त और कॉर्परेट मामलों के राज्य मंतरी अनुराग सिंग ठाकुर ने सोशल मीडिया पर चाई 2000 रुपए के नोट को बंद करने की खबरों का खंडन किया है अनुराग सिंग ठाकुर ने कहा कि इसको लेकर किसी को भी घबराना नहीं चाहिए राज्य सभा में एक प्रश्ण के जवाब में उन्होंने कहा कि सरकार की फिलहाल 2000 रुपए का नोट बंद करने की कोई भी योजना नहीं है सोशल मीडिया पर एक मैसेज वाइरल हो रहा है जिसने दावा किया जा रहा है कि 31 दिसंबर 2019 से 2000 रुपए के नोट बंद होने जा रहे हैं तो हम आपको बता दे कि 2000 रुपए का नोट बंद नहीं हो रहा है और ना ही 1000 का नोट मार्केट में आने जा रहा है नए नोट को लेकर हो रही यह बातें महज अफवा हैं तो क्रपया इस पर ध्यान ना दे रिपोर्ट अखबार जगत